नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल पे ब्रह्मास्त्र 2.0 बुक का जो है सोल्यूशन कराया जा रहा है। तो फ्रेंड आज हम लोग जो है ब्रह्मास्त्र 2.0 के जो भी क्वेश्चन है, जैसे कि आप जानते हैं हम लोगों ने अभी तक 160 क्वेश्चन डिस्कस किया था, तो आज हम लोग इसके आगे से क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और फ्रेंड आप सभी से बताना चाहेंगे फ्रेंड कि अगर आप लोग जो है Bihar state power holding company की तैयारी करना चाहते हैं या बिहार अनुदेशक की तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग को नीचे हमारा ऐप का लिंक दिया गया है, उसको डाउनलोड करें और जाके वहाँ से आप जो है डायरेक्ट जो है ज्वाइन कर सकते हैं। और जिसमें जो है जीरो लेवल से सभी कुछ जो है डिस्कस किया जा रहा है, तो आप जाके वहाँ से जो है बिहार अनुदेशक की तैयारी कर सकते हैं। तो फ्रेंड ज़्यादा टाइम न लेते हुए हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें हम लोगों ने 160 क्वेश्चन कंप्लीट किया था और इसके आगे से हम लोग क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। कंप्लीट करने से पहले ही हम लोग बताना चाहेंगे फ्रेंड कि आप लोग जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लें, ताकि जो है फिर हम लोग क्वेश्चन को जब डिस्कस करें तो बीच में ऐसी बातें फिर दोबारा ना आए। तो और वीडियो को एक बार शेयर कर दें ताकि सभी बच्चे जो है जुड़ सकें। तो देखिए यहाँ पे एक सौ इकसठ नंबर क्वेश्चन जो है इसमें पूछा क्या गया है कि सबसे अधिक स्टार्टिंग टॉर्क किस मोटर का होता है। यहाँ पे आपके सामने पूछा गया है सबसे अधिक स्टार्टिंग टॉर्क किस मोटर की होती है। तो कहने मतलब ये होता है कि यहाँ पे ऐसी कौन सी मोटर है जिसका शुरुआती जो टार्क होता है वो सबसे अधिक होता है, ये पूछा गया है। तो ए में देखिए कैपेसिटर स्टार्ट मोटर दिया गया है, बी में जो है कैपेसिटर रन मोटर दिया गया है, सी में शेडेड पोल मोटर दिया गया है और डी में जो है अस्थाई कैपेसिटर मोटर दिया गया है। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे बताना चाहेंगे कि सबसे अधिक जो स्टार्टिंग टॉर्क हमारा मोटर में पाया जाता है वो हमारा ए ऑप्शन सही होगा। ए ऑप्शन पे क्या दिया गया है कि यहाँ पे जो है capacitor start motor, capacitor start motor में यहाँ पे हमारा सबसे अधिक स्टार्टिंग टॉर्क होता है और ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक सौ बासठ नंबर, 162 नंबर और यहाँ पे क्या बोला गया है कि सबसे अधिक पावर फैक्टर किसमें होती है। तो पावर फैक्टर सबसे अधिक के बारे में पूछा गया है। तो ए में देखिए कैपेसिटर स्टार्ट मोटर, बी में कैपेसिटर रन मोटर, सी में कैपेसिटर अस्थायी कैपेसिटर मोटर या डी में जो है सर्ज मोटर। देखिए फ्रेंड मैं आगे आपको सभी क्वेश्चन यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता जो है, मतलब ऑप्शन दे देता, लेकिन उससे रिलेटेड हमारे चैनल पे जो है क्वेश्चन बनाए गए हैं आगे, इस वजह से मैं सभी क्वेश्चन का जो ऑप्शन है उसको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हूँ, ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो देखिए अब यहाँ पे जो है सबसे अधिक पावर फैक्टर के बारे में पूछा गया है। तो अभी सबसे ज़्यादा जो स्टार्टिंग टॉर्क था तो वो कैपेसिटर हमारा स्टार्ट मोटर था। यहाँ पर देखिए हमारा जो है क्या दिया गया है बी ऑप्शन कि capacitor run motor, capacitor run motor जो है हमारा ऑप्शन सही होगा, मतलब हमारा यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा। तो सबसे अधिक पावर फैक्टर जो होती है वो कैपेसिटर रन मोटर में होता है, मतलब बी ऑप्शन हमारा सही होगा।
उसके बाद देखिए यहाँ पे जो है आपके सामने 163 नंबर, एक नंबर, यहाँ पे क्या पूछा गया है कि एक वाट मीटर क्या मापता है? एक वाट मीटर क्या मापता है? सत्य शक्ति मापता है या आभासी शक्ति मापता है या फिर प्रतिक्रिया शक्ति या इनमें से सभी। तो हमारा 136 नंबर का अगर देखा जाए तो एक वाट मीटर जो होता है फ्रेंड वो हमारी सत्य शक्ति को मापता है। मतलब यहाँ पे हमारा जो है ए ऑप्शन सही होगा, ये वाट मीटर मापता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे धारिता के बारे में पूछा गया है एक नंबर, 164 नंबर कि धारिता के मापन के लिए किसका प्रयोग करेंगे या किया जाता है। तो ए में देखिए शेरिंग ब्रिज, बी में वीन ब्रिज, सी में हे ब्रिज या डी में जो है इनमें से कोई नहीं। तो धारिता के मापन के लिए 164 नंबर का चौंसठ नंबर का अगर देखा जाए तो वो हमारा जो है ए ऑप्शन सही होगा। ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट है, शेरिंग ब्रिज। धारिता को मापने के लिए हम लोग शेरिंग ब्रिज का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन करेक्ट होगा, ए ऑप्शन हमारा सही है। उसके बाद देखिए यहाँ पे 165 नंबर, एक सौ पैंसठ नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे क्या बोला गया कि केल्विन डबल ब्रिज क्या मापता है? केल्विन जो होता है वो डबल ब्रिज क्या मापता है? तो ए में देखिए मध्यम प्रतिरोध, बी में जो है शून्य प्रतिरोध एक सौ पैंसठ में, सी में निम्न प्रतिरोध और डी में जो है उच्च प्रतिरोध। तो केल्विन डबल ब्रिज जो मापने का काम करता है वो हमारा निम्न प्रतिरोध मापने का काम करता है। तो यहाँ पे हमारा सी ऑप्शन सही होगा, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। उसके बाद देखिए 166 नंबर, यहाँ पे क्या बोला गया है कि वाहन की गति को रोकने के लिए किसका प्रयोग करते हैं। ये क्वेश्चन मैंने पहले भी आपको समझाया था। तो ए में देखिए बैरोमीटर, बी में मेगर, सी में टैकोमीटर, डी में जो है पेरोमीटर। तो मेगर जो होता है फ्रेंड ये इंसुलेटर आदि, इंसुलेटर आदि के लिए प्रयोग में लाया जाता है। यहाँ पे हमारा सी ऑप्शन सही होगा, टैकोमीटर। टैकोमीटर जो होता है वो वाहन की गति को रोकने के लिए प्रयोग करते हैं। मतलब यहाँ पे हमारा सी ऑप्शन सही होगा, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। उसके बाद देखिए यहाँ पे 167 नंबर, एक सौ सड़सठ नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे क्या बोला गया है कि स्टेपर मोटर का प्रयोग करते हैं। तो कहने मतलब ये होता फ्रेंड कि स्टेपर जो मोटर होता है इसका प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं। तो ए में देखिए वाहन में करते हैं, बी में रेलगाड़ी में करते हैं एक सी में जो है हवाई जहाज में करते हैं, या डी में मशीन में करते हैं। तो स्टेपर का जो हम लोग प्रयोग करते हैं फ्रेंड, वो हम लोग यहाँ पे जो है डी ऑप्शन सही होगा। डी ऑप्शन जो है मशीन में करते हैं, ये आपको ध्यान देना है। तो मतलब हमारा सी ऑप्शन, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, डी ऑप्शन हमारा सही है। अब देखिए यहाँ पे जो है एक सौ अड़सठ नंबर, एक सौ अड़सठ में देखिए क्या बोला गया है कि लेकलॉन्ची सेल का ईएमएफ कितना होता है। लेकलॉन्ची जो सेल होता है उसका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जो होता है वो कितना होता है। तो ए में देखिए यहाँ पे जो है एक दशमलव बारह, बी में जो है एक दशमलव छियालीस, सी में एक दशमलव पैंतीस, डी में जो है एक दशमलव ग्यारह। तो एक सौ अड़सठ नंबर का अगर देखा जाए तो लेकलॉन्ची सेल का जो ईएमएफ होता है वो हमारा यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट होगा। बी ऑप्शन पे क्या दिया गया है, एक सौ, एक दशमलव छियालीस ईएमएफ होता है लेकलॉन्ची सेल का। अब आगे देखिए आपके सामने पूछा गया है कि डेनियल सेल, डेनियल सेल का, डेनियल सेल का कितना प्रतिरोध होता है। डेनियल सेल 169 नंबर, तो ए में देखिए दो दशमलव छः ओम, बी में एक, एक दशमलव जीरो ओम और सी में छः दशमलव नौ ओम और डी में पाँच दशमलव जीरो ओम। तो डेनियल सेल का जो प्रतिरोध होता है फ्रेंड वो हमारा ए ऑप्शन सही होगा। ए ऑप्शन पे क्या दिया गया है, दो दशमलव छः ओम हमारा होता है। डेनियल सेल का प्रतिरोध पूछा है, ये आपको ध्यान देना है। सबसे इंपॉर्टेंट हमारा हो जाता है प्रतिरोध, तो इसका दो दशमलव छह हमारा होता है, ए ऑप्शन हमारा सही होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आज का लास्ट क्वेश्चन 170, 170 नंबर, यहाँ पे क्या बोला गया है कि फुल वेव रेक्टिफायर में कितने डायोड होते हैं 170 में। तो ए में देखिए एक, पांच होते हैं, बी में छह होते हैं, सी में दो होते हैं, डी में जो है चार होते हैं। तो फुल वेव रेक्टिफायर में जो डायोड की संख्या होती है वो दो होती है। तो दो हमारा कहाँ पे फ्रेंड, वो हमारा यहाँ पे सी ऑप्शन पे मिल जाता है। तो फुल वेव रेक्टिफायर में जो डायोड की संख्या होती है वो दो होता है, सी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा, सी ऑप्शन हमारा सही है। तो फ्रेंड ये थे आज के क्वेश्चन। आज हम लोगों ने टेन क्वेश्चन कंप्लीट किया और इसके पहले हम लोगों ने जो है 160 क्वेश्चन कंप्लीट किया था। कहने का मतलब यह है कि 170 क्वेश्चन तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। तो फ्रेंड थोड़ा सा टाइम ना मिलने की वजह से मैं आप लोग का क्वेश्चन जो है कम करा पा रहा हूँ। जैसे ही टाइम मिलता है तो मैं ज़रूर आप लोग के 20 से 25 क्वेश्चन कराने का जो है प्रयास करूंगा। और आप सभी से मैं आप कहना चाहूँगा फ्रेंड कि जैसा कि आप जानते हैं कि बिहार स्टेट की तरफ से अनुदेशक की बहाली आ चुकी है और 23 मई से जो है आप लोग का फॉर्म फिलअप भी होना है। तो जो भी बच्चे बिहार स्टेट की तैयारी करना चाहते हैं, जैसे बिजली विभाग की भी तैयारी कराई जा रही है हमारे चैनल पे और अनुदेशक की भी, तो आप लोग अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे जो है लिंक दिया गया, मात्र सात सौ निन्यानवे रुपये में आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये फुल कोर्स रहेगा जिसमें आपको सारा कुछ पढ़ाया जा रहा है। तो आप सभी से मैं कहना चाहूँगा नीचे लिंक दिया गया उसको जाके वहाँ पे ज्वाइन करिए। या फ्रेंड अगर आपकी जानकारी में कोई भी स्टूडेंट है तो इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि वो बच्चा जो है यहाँ पे कम प्राइस में अपनी अच्छी तैयारी कर सके और वो जो है एग्जाम को क्रैक कर सके। तो मैं आप सभी से कहना चाहूँगा फ्रेंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। So thanks for watching and bye bye.